हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है मनिशा और आप सभी का हमारे चैनल चलो लर्न करते हैं मैं स्वागत है आज हम लोग टेबल के ड्राइंग बनाना सिखेंगे तीन तरीके से टेबल के ड्राइंग बनाएंगे तो फिर चली स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इस कहँ लेंगे और से सीधी लाइन खीचेंगे उसके बाद फ्यर देकि द्रइट डाइट डाइडिरक्षिन में इधर भी डाइना हाथ की तरह हमारा होना चाहिए लाइन जो है इस तरह से हम खीजेंगे ठीके इस तरह से ऐसे हैं ना ये डाय डायरेक्शन में यह मैंने आपको सिंपल हाउस जब बताया था तो उसमें इस चीजें बेले बताई थे और इसी केस से बराबर लेते हुए हम इसी डायरेक्शन में दूसरी लाइन खीजेंगे आप इसे हम मिला देंगे अब हम इसके पैर बनाएंगे टेबल के जो पाए होते हैं इस तरह से यह मैं फूर सेंटीमीटर ले रही हूं देखी मैं नापके ठीक है आप मतलब आप अपने हिसाब से जितने आपके लंबाई होगी आप अतना ले सकते हैं जितने आपके टेबल के लंबाई चोड़ाई होगी उस हिसाब से आप अपना टेबल का देख लिजेगा कितना हम ले इस तरह से हम पूरे में खीच लेंगे बराबर ये जो है पॉइंट इसके नीचे हम चौथा इसका पावा बनाएंगे तो ये इस तरह से ले लिया और ये इस तरह से हमें बना दिया इसका फैर अब देखिए इसके बराबर होना चाहिए ठीकि ये में थुआ से जादा है तो मैं इसे रेज कर दे रही हूँ इस तरह से हमारा बन जाएगा अब हम क्या करेंगे कि अगर आप चाहे तो दे सकते हैं इस तरह से लाइन नहीं चाहे तो नहीं भी दे सकते हैं कोई इसकी ज़रूरत नहीं है लेकिन मैं दे दे रही हूँ इसके अंदर की जो लाइन रह गया है उसे हम मिटा देंगे यह देखिए हमारा ड्रा हो गया टेबल इधर वाली लाइन मुझे थोड़ी अजीब लग रही है इसलिए मैं इसे मिटा कर इस तरह से ड्रा कर रही हूँ यह देखिए इस तरह से यह हो गया अब बाकी जो मेरा उधर का है उसे वी रेज कर दे रही हूँ वो कुस थोड़ा जादा ही अलग था अब यह देखिए अब यह सही हो गया हमारा पूरा टेबल अब हम इसे कलर करेंगे पर कलर यह मैंने इतना कर दिया था सोरी मेरा कैमरा नहीं था आप देखिए अब मैं इसे साइट से ही कलर करना है पूरा कलर कर देना है अब इसकी जो साइट के हैं उसे में कलर कर रहे हूं इस तरह यह हमारा टेबल कलर हो चुका है यह साइट साइट से जो लाइन है उसे तो डार करना है और अब मैं पूरे में आउट लाइन दे दूगी इस तरह इस तरह पूरे में आउट लाइन हमें दे देना है अब देखिए यह जो टेबल है उसका डारेक्शन इस तरफ है इस बाएं आपकी जो बाएं हाँ ते उसकी तरफ है और इस तरह मेंब इनिस को पैर बना दिया था इक यह बस पहले वाले टेबल पूसरे वाले टेबल में ठीक है पहले वाले इस तरह से था टेबल का डायरेक्शन पहले वाला और इस तरह से इस वाले टेबल का डायरेक्शन बस यह अंतर है हमें बना रही हूँ ओवल सेफ देकर की टेबल जो बोल टेबल होते हैं ना बस वही वाले टेबल हमें बना रही हूँ इस से ओवल सेफ दे देना है आपको इस तरह हमें बना देना है इसका जो बेस होता है इस तरह से हमें में डिजाइन कर रही हूँ इसका इस सरकल को जो मेरा ओवल सेफ है उसे में थोड़ा सा बड़ा कर रही हूँ पहले से इस तरह से थोड़ा समय ने बड़ा किया बस हो गया यह मैंने पूरे में आउटलाइन दे दिया है और थोड़े से बर्फी जैसे अकार भी बना दिया है इस तरह से डिजाइनिक तरह से हो गया यह और अब हम इसे कलर कर देंगे तो मैं इसे पिंक कलर से कलर कर रही हूं पिंक मुझे अच्छा भी लगता है इस तरह से पूरे में यह इसको कवर करते हुए कलर करना है जो यह सेप दिया हुआ मैंने बर्फी का यह इस तरह से पूरा कलर हम कर देंगे पूरे में बर्फी वाले सेप में ग्लीटर वाला जो गोल्डन कलर होता है उससे मैं कलर कर रही हूं इस तरह से मैंने बल्लैक पैंसे डॉट डॉट दे दिया है और यह डिजाइन बन गया इस जो मेरा दूसरा टेबल था उससे मैं ने कलर करके अब मैं इसमें आउटलाइन दे है यह हमारा हो चुगा यह भी डेवल ओके फ्रेंज मेरे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो कि आप जो वीडियो देख रहे हैं उसमें रेट कलर में बटन दिया हुआ नीचे में उससे आपको प्रेस करना है और बेल वीडियो डाल हुआ आप लोगों तब तुरन पहुंचें ओके फिर थैंक यू थैंक यू फॉर वाचिंग